कि है गाइस कैसे आप सब लोग बहुत बहुत सुवागत है आज की इस वीडियो में यह वीडियो उन लोगों के लिए बना रहा हूं जो वो 20 इयर्स से नीचे के हैं जो टीनेजर्स हैं जो मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो 10 साल 15 साल 16 साल 20 के अंडर में यह वीडियो उन चार्जबल होती है कौन सी रिचार्जबल नहीं होती है किसे चार्ज करने चाहिए किसे चार्ज नहीं करने चाहिए तो चलो यार आज की वीडियो सुरू करते हैं और मैं आपको एक एक करके सारी बैटरी के बारे में बताता हूं तो सबसे बात करेंगे हैं यह 9 वाट की ब तो आप लोगों को सोचा मैंने थोड़ी सी नॉलिज दे दूँ आप लोगों को समझ में आये ठीक है उमीद है यह वाला पार्ट आपको समझ में आया अगले अगले बैटरी की बात करें यह भी नाइन वोल्ट की बैटरी है वह पिछले वाले से कावी है वह अगर उसका काम 10 दिन चलेगा तो यह 15 दिन चलेगा इसतना पांच शे दिन का फारग होता इस बैटरी की पावर बहुत जाधा होती है होती नाइन वोल्ट है लेकिन बहुत ज़्यादा एंपियर इसका अच्छा होता है और यह बैटरी भी चार्ज नहीं हो सकती है इस पर साफ साफ लिखा पड़ा है ठीक है ना तो इसके आप और यह मेरे को लाचपत राय मार्केट में करी 160 रुपीज का मिला है महंगा है थोड़ा सा जानता हूं यह चोटी चोटी चीजी चीज होती है न वह महंगी ही मिलती है कि उनकी डिमांड मतलब उनकी डिमांड बहुत जादा होती है लेकिन इस टॉक बहुत कम होता है इसलिए महंगी होती है इतनी ठीक है तो इस बहुत तरह की मार्केट में बैटरी अवेलेवल है लेकिन मेरे पास जो जो है जो बेसिक साइनस प्रजक्त में यूज होती है मैं वह आपको दिखा रहा हूं अगली बैटरी की बात करें तो यह एक लीथियम बैटरी है 3.7 बोल्ट की औ इसके साइस में और इसके साइस में आप फरक देख सकते हैं थोड़ा सा एंतर है छोटा बढ़ेगा क्योंकि इसके अंदर अलग बैटरी का सिस्टम tout नदर दूसरे वाले मंशरे बैटरी का सिस्टम है और ही जए मेर को वहां पर 120 रुपीज का मिला हा ए महला की ये बैटरी की बात करें तो यह है मेरे पास 18650 की बैटरी पुरानी बैटरी है यह मैंने यह मैंने पुराने लैप्टॉप की रिपेरिंग जहां होती है मैंने वहां से लैप्टॉप की बैटरी खरी दी उसमें से निकाला है छे सेल निकलते हैं लेकिन छे सेल में से सिर्फ दो ही अच्छी रही तो सारी निकल जाती है और किस्मत विकार रही तो एक भी सही निकलती है मेरे तरह जैसे दो सही निकल यह वैसी तो यह एक बैटरी लगबग 20-25 पढ़ गई मेरेको फिर भी घाटा नहीं हुआ है अगली बैटरी की बात करें मेरे साफ से दुनिया की सबसे एक LED सिर्फ पांट से 10 मिनट तक ही चला सकते हो बस इसे जाद इसकी पावर नहीं है इसका इस्तमाल जादा तर Bluetooth, Earphone वगएरा में इस्तमाल किया जाता है और आज करके जो यह एरपोर्ट आते हैं उनमें भी इस्तमाल किया जाता है तो इसका जादा यूज नहीं होता जाद एक अगली बैटरी की बात करें यह है में रफा 3.7 V की बैटरी है यह थोड़ी लंबे साइज में हैं बहुत साइज आते हैं 3.7 वोल्ट में और यह 100 mili-amp किया जाता और और भी बाट की science project हैं जिस में में इस्तमाल किया जाता है बहुत आसे वीडियो हैं जिसमें मतलब आप इसका istamall कर सकते हैं बाकी इसका भी ज्यादा यूज नहीं है ज्यादा डिमाड नहीं है इसकी लेकिन मेरा काम है आप लोगों को बताना कि कौन सी बैटरी आप लोगों के लिए सही रहेगी ओके अगली बैटरी की बात करें यह 18650 की बैटरी मेरे पास न्यू औरिजिनल बैटरी है औरिजिनल नहीं कह सकते हैं क्योंकि इतना इस पर कोई ब्रैंड है नकुछ है मतलब वैसे तो कहा जाता है Samsung के या फिर और वीव वेगरा की पुरानी बैटरी होती है लेकिन नहीं यह ओर इसका प्राइज मेरको वहां 65 रुपिश में मिला है और यह 2600 एमेच की बैटरी होती है इसमें एक 2000 एमेच की ब्याती वह लोकल होती है उसे आप लो मैं यही recommend करूँँग आप यह वाली बैटरी जरूर ले अगर आपको take out अगर आपको life time life time तो नहीं कह सकता लेकिन चल जाएगा यह काफी बढ़िया चल जाएगा अगली battery की बात करें यह भी nice battery है 3.7 बोल्ड की ठीक है न और यह चोटी यह cell की तरह है डबले में डबले साइज में तब इसे डबले में यूज़ कर सकते हैं ठीक हैं तो मैं आपको इसका साइज दिखा देता ऑँ इससे कितनी चोड़ी इसती काफी ज़्यादा चोटी है कि आप लोगे के पास कौन कौन सी बैटरी अभी इस्तमें अवेलेबल है लेकिन ये वीडियो देखने के बाद ये वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूं जो 20 से कम के उमर के हैं अब इससे उपर वाले जो हैं उनको कुछ लोगों को नॉलेज रहती है वो उनकी मर्जी है अगर वीडियो देखना चाहें तो देख सकते हैं वैसे वह लोग देखते नहीं क्योंकि स्किप कर देते हैं वह लोग उन्हें ज्यादा इतना इंटरस्ट नहीं आता अगली बैटर लिटर 10 लिटर 20 लिटर 50 लिटर में तो आपको 10-15 रुपय पर लिटर के हिसाब से मिल जाएगा यह बैटरी यूज हो यूस्फुल होती है एक साल दो साल चल जाती है जब तक इसके अंदर पावर तब तक चलता है नहीं तो इसके अंदर का जो लैड है वो खराब हो जाता ठीक और लीथियम बैटरी काफी बढ़िया चल जाती है वो तो 3-4 साल चल जाती है और इसका प्राइज मेरे को मैंने पुराना खरी दिया था मुझे 85 रुपीस का मिला था ठीक है तो मैं आपको दिखा दूं सेक्शन जहां पर पानी डलता है यह रबर हटा होगे तो इसके अ यह रिचार्जबल है इस बैटरी का इस्तमाल जादे तर कंप्यूटर के माउस जो होते हैं और अच्छी क्वालिटी के उसमें इस्तमाल किया जाता है और रिमोट कंट्रोल कार देखे होगी जब आप खरीदने जाओगा तो आपको यलो कलर की पैकिंग में यह सेल मिलते है रिचार्जबल होते हैं जो रिचार्जबल रिमोट कंट्रोल कार होती है उन में जादतर यह यूज किया जाता है तो यह मैंने वहीं से निकाला है मैंने इसे खरीदा नहीं है क्योंकि मुझे इसकी ज़रुत नहीं पड़ती है मेरा काम 18650 की बैटरी से हो जाता है लेकिन लिएंगा जानना बहुत जरूरी है कि कौन कौन सी किस-क्तरा की बैटरी मार्किट में अवेलेवेल हैं और कौन सी और कूँ खरीदनी चाहिए कौन सी नहीं खरीदनी चाहिए ठीक है कमेंट करके nanAY किस-की यह वीडियो समझ में आ रही जल्धी से अगली बैटरी की ये इसे बोलते हैं बटन बैटरी ये काईंस आल भी बोलते हैं मतलब पैसे के जतना वात है इंगी इसमें बड़ा बैटरी नहीं कम्तुन होती है सब्सक्राह्ट पैसे के मेहांगी उन में उसको चार्ज करते है लेकिन ये हे आप संथी हैен 10-15 होती और ऐसी चोटी बैतर्इटियों का इस्तमाल जादा तर हम घड़ी उगारा में 상 pracy बड़ी बड़ी घड़ी यह फिर बड़े banyak बहुत बाड़े वॉल घड़ी होते हैं उन में किया जाता है अगली बैतरी की बात यह है मेरे पास नोकिया की बैटरी है यह से औरिजनल मत समझना भाई यह लोकल है यह मुझे मार्किट में 10 रुपे की मिली थी पुरानी ठीक है मैंने डैली लाचपत्रा कबारी बजार से परचेस किया था यह बैटरी लेके मैं पस्ता रहा हूं अगर आपके पस कोई औरिज जादर जो अच्छी क्वालिटी की होती है उनके अंदर प्रोटेक्शन बोर्ड लगा होता लेकिन इस बैटरी के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है देखो दो बैटरी मेरे पास नोकिया के पड़ी है एक मैंने उपर की जो कवरिंग है वो निकाल रखी है मैंने वायर कनेट कर आपके पास करते हैं यह मेरे पास औरिजिनल बैटरी यह मैंने स्मार्टफोन से ही निकाली एक खुद यह जी ओनी की और पास सोनी की है यह लगबग 3000 एमेच की बैटरी है और इन दोनों की क्वालिटी बहुत बढ़िया क्योंकि इसमें प्रोटेक्शन बोर्ड लगा है यह आपको कहीं सस्ते में गलती से मिल जाती है या फिर किसी मोबाइल की दुकान अगरा किस जान पैचान है आपकी तो आप वहां से जाके आराम से खरीद सकते हो आपको सस्ता मिल जाएगा और आपका प्रोजेक्ट के लिए काम भी हो जाएगा अगर ऐसी बैटरी आपक अगली और आखरी बैटरी की बात करते हैं इस बैटरी को बहुत लोग जानते है और इसमें निपो का भी आता है निपो और एवर रेडी दोनों ठीक है सबसे अच्छी क्वालिटी होती है डिवरेसल आपने देखो लॉंग टाइम चलती है लेकिन उसको भी डिचार्ज नह पहुत की निपो निपो इसे पैसिल सेल बोलते हैं और ये वाली जो इसे बीटरी नहीं हो सकते की बात ध्यान रखना अगर वेस्पाइटेड कोई आइडिया है आप इससे कोई अच्छी अच्छी मेरे बना सकते हो तो काफी बैटर 2 गा आपके लिएमेर उमीद है मैंने ज निहान रखना, टेक केर और गुडबाई